Respiratory organ. तो respiratory organ में सबसे पहला है नसल पैसेज, जो लिप्स के ऊपर पाया जाता है, जो नाक में यहाँ छिद्र है उसे नासा छिद्र कहते हैं। सबसे पहला यहाँ है नसल पैसेज। इसके बाद जब ऊपर जाएंगे तो यहाँ एक बोन पाया जाएगा जो कि बहुत ही सॉफ्ट होता है, लेकिन यहाँ कोई मार देता है तो बहुत ज़्यादा लग जाता है, तो इसे कहते हैं नसल चैम्बर। सबसे पहला है नसल पैसेज जो ये है। इसके बाद जो यहाँ हाइड बोन है इसे कहते हैं नसल चैम्बर। इसके बाद एक हल्लक पाया जाता है जिसे हिंदी में हल्लक गांव में कहते हैं, और यहाँ इसे फाइनिक्स कहेंगे। फाइनिक्स मतलब वही कॉमन रोड होता है, जब हम फूड, फूड या एयर जब अपने अंदर लेते हैं तब यहाँ फाइनिक्स हेल्प करता है। इसी फाइनिक्स में पाया जाता है ग्लोटिस। ग्लोटिस में एपीग्लोटिस पाया जाता है। देखिए, देखिए यहाँ है ट्रेकिया और यहाँ है एलिमेंट्री कनाल का जो पार्ट होता है जो कि स्टोमच में जाता है, ठीक। तो यहाँ ग्लोटिस जो पाया जाता है, यदि हम फूड लेंगे तो यहाँ ग्लोटिस इसे ढक देगा और इसे यहाँ कर देगा। यदि हम एयर लेंगे तो यहाँ ग्लोटिस क्या करेगा, इसे ढक देगा और इसे यहाँ करेगा। रुक जाइए, अगर हम फूड अपने अंदर लेंगे तो क्या होगा, यहाँ फूड, फूड अगर लेंगे तो ट्रेकिया ये है तो ट्रेकिया ये वाला पोर्शन ढक जाएगा और इधर फूड आ जाएगा। लेकिन अगर हम एयर लेंगे तो क्या होगा, ये वाला पोर्शन ढक जाएगा और एयर इधर आ जाएगा। लेकिन कभी-कभी क्या होता है, हमें हिचकी आने लगती है पानी पीने या खाना खाने के समय, तो यहाँ क्या होता है, जो एपिग्लोटिस होता है यहाँ ब्रेन को जो पता नहीं चलता कि यहाँ खाना आ रहा है पानी आ रहा है, और वहाँ मतलब कि असमंजस में पड़ जाता है कि ससुरा पता नहीं रहा है। तब यहाँ क्या करता है, जो फूड वाला पोर्शन होता है यहाँ इसे रहने देता है और इसे आधा खोल बंद कर देता है। तो क्या होता है, यहाँ से जब यहाँ फूड आने लगता है ट्रेकिया में, तब लंग्स करता है अरे ये तो सही नहीं है, तब इसे बाहर ढकेल देता है। और जब यहाँ बाहर ढकेलता है तभी जोर से हिचकी आती है या नाक से पानी आने लगता है। कब जब ट्रेकिया में फूड जाने लगता है, बजाय जो एलिमेंट्री कनाल होता है जो कि स्टोमच में जाना चाहिए, तभी हमें हिचकी आने लगती है। तो यह फाइनिक्स का मतलब समझ गए होंगे आप लोग, जो कि कॉमन होता है फूड जब हम भोजन करते हैं और एयर। इसमें पाया जाता है एपिग्लोटिस। यहाँ एपिग्लोटिस क्या करता है, यहाँ हेल्प करता है पहचानने में, पहचान कर यहाँ प्रिवेंट कराता है। माने यदि अगर फूड खाएंगे तो ट्रेकिया में जाने से प्रिवेंट कराएगा, लेकिन यदि हम एयर ले रहे हैं तो एलिमेंट्री कनाल में जाने से बचाएगा। इसके बाद लाइनिक्स। लाइनिक्स क्या होता है, जो कि यहाँ पाया जाता है, एक कार्टिलेज का बना होता है जो कि साउंड प्रोडक्शन में हेल्प करता है। यदि किसी का लाइनिक्स ख़राब है तो उसका साउंड नहीं होगा, तो लाइनिक्स से होकर यहाँ ट्रेकिया में पहुँचता है। ट्रेकिया क्या होता है, एक वाइंड पाइप होती है, यहाँ फ्रंट स्टर्नम के पीछे एक वाइंड पाइप होती है, उसे ट्रेकिया कहते हैं। तो ट्रेकिया के बाद यहाँ डिवाइड होता है दो ब्रांच में। देखिए ये ट्रेकिया है, ट्रेकिया यहाँ इसके बाद डिवाइड होता है दो ब्रांच में, इसे कहते हैं ब्रोंकाई। इस दोनों को क्या कहेंगे, ब्रोंकाई। और जब यहाँ ब्रोंकाई आफ्टर इसके बाद डिवाइड होंगे दो या तीन पार्ट में, इसको कहेंगे ब्रोंकियोल्स। इसे क्या कहेंगे, देखिए ब्रोंकाई, ये ब्रोंकियोल्स। ब्रोंकियोल्स के बाद ये जो गुच्छे यहाँ पर पाए जाएंगे बैलून लाइक स्ट्रक्चर, जिसमें कि एयर जो हम लोग एटमॉस्फेयर से ऑक्सीजन को कैरी करते हैं तो इसमें भरा जाता है, तो इसे ब्रोंकियोल्स कहेंगे।
ब्रोंकियोल्स के बाद ये alveoli, alveoli जो कि बैलून लाइक स्ट्रक्चर होता है और इसी में भरा जाता है एयर जब हम अपने ऑक्सीजन से लेते हैं। देखिए अब फूल गया, ए alveoli में, alveoli में गया है हवा, और जब इसे रिलीज करते हैं तो alveoli देता है उसको। इसका हम मैकेनिज्म दिखाते हैं आपको। देखिए यह है एपिग्लोटिस, इसके बाद ये लैरिंक्स जो कि साउंड प्रोडक्शन में हेल्प करता है। आप सभी में देखिए यह है लैरिंक्स जो कि साउंड प्रोडक्शन में हेल्प करता है। इसके बाद ये ट्रेकिया, ट्रेकिया से होते हुए जब यहाँ दो पार्ट में डिवाइड हुआ तो इसे ब्रोंकाई कहते हैं। लेकिन जब यहाँ वही दो पार्ट आप फिर आपस में डिवाइड हो जाए उसे कहते हैं ब्रोंकियोल्स। और यहाँ जो पाया जा रहा है इसे क्या कहेंगे, alveoli. आप देख सकते हैं alveoli को, ठीक है। इसके फिर जो लंग्स होता है, लंग्स इसके आउटर मेम्ब्रेन में कुछ पाए जाते हैं, इसे कहते हैं प्लूरा। इस प्लूरा में बीच में भरा होता है प्लूरल मेम्ब्रेन। ये प्लूरल मेम्ब्रेन क्या करता है, लंग्स को बचाता है फ्रिक्शन करने से। It reduce friction on the lungs surface, lungs surface को फ्रिक्शन करने से यहाँ बचाता है। अब हम सब देखेंगे इसका मैकेनिज्म। हम लोग इसका मैकेनिज्म देखेंगे रेस्पिरेशन का, कि रेस्पिरेशन होने में यह कैसे काम करता है। तो जो एटमॉस्फेयर में जो एयर है उसी को हम अपने नाक के थ्रू अंदर लेते हैं। जो नसल चैम्बर है, नसल पैसेज और pharynx, फिर लाइनिक्स, ट्रेकिया, फिर जो दो भागों में बढ़ता है तो उसे ब्रोंकाई, और जब ये दो से तीन चार भागों में बढ़ जाता है तो ब्रोंकियोलस, और लास्ट में होता है alveoli. तो जो एटमॉस्फेयर है उसमें 78% नाइट्रोजन प्रेजेंट है, 21% ऑक्सीजन और 0.03% कार्बन डाइऑक्साइड। तो वही हम लेते हैं अपने नाक से अंदर से। जो यहाँ की नोज है वह उस एयर को ह्यूमिडिफाइज, ह्यूमिडिफाइज कर देते हैं, जो कि हमारे बॉडी के टेम्परेचर के लिए सही रहता है। तो सबसे पहले जानते हैं कि जो नाइट्रोजन है वह 78% है एटमॉस्फेयर में, ऑक्सीजन 21% और सी ओ टू 0.03%। तो यही हम अपने नाक के थ्रू अंदर लेंगे, इतना हम इनटेक करते हैं, माने इंस्पायरेशन करते हैं। इस प्रक्रिया को इंस्पायरेशन कहेंगे, इसे एक्सपायरेशन। सांस अंदर लेने को इंस्पायरेशन कहेंगे और बाहर रिलीज आउट करने को एक्सपायरेशन, माने हिंदी में उसे निश्वसन कहेंगे लेने को और देने को निःश्वसन, ठीक है। अब हम सब देखेंगे जो हम रिलीज करते हैं, यह तो हम इनटेक करते हैं, और जो रिलीज करते हैं नाइट्रोजन तो 78% जस्ट का तैसा रहता है, ऑक्सीजन जो है वह 4% रिड्यूस हो जाता है। ऑक्सीजन लिए थे nostril से 21% लेकिन दिए 17%, और जो कार्बन डाइऑक्साइड है वह 0.03% लिए थे और यहाँ दिए 4%। तो यहाँ कैसे फेरबदल हुआ यही हम सब देखेंगे इस वीडियो में। तो ऑक्सी हेमोग्लोबिन जो है वह बन जाता है हेमोग्लोबिन को पाकर। कैसे? जो alveoli में, जो alveoli में जब वहाँ एयर पहुँचेगा तो alveoli के पास होता है हेमोग्लोबिन। यह हेमोग्लोबिन क्या कहेगा, सभी आरबीसी को दे देगा। यह आरबीसी इसको ले जाएगा और आरबीसी जब ले जाएगा तो उसमें क्रेब्स साइकिल चलता है और जो माइटोकॉन्ड्रिया होता है वहाँ ग्लूकोज बनाकर सी ओ टू रिलीज करता है। तो वही सी ओ टू लाकर इसको दे देता है alveoli को। और हेमोग्लोबिन जब ऑक्सीजन से कंबाइन होता है तो ऑक्सी हेमोग्लोबिन हो जाता है। लेकिन जो कार्बन मोनोऑक्साइड होता है कार्बन मोनोऑक्साइड हेमोग्लोबिन जो है इससे बहुत ज़्यादा अट्रैक्ट होता है। क्यों? क्योंकि जो इसमें कार्बन और ऑक्सीजन है यह दोनों कंबाइन रहते हैं, इसलिए जो हेमोग्लोबिन है यह इससे वो होकर कार्बोक्सी हेमोग्लोबिन बना लेता है। और जब यह ऐसा करता है तो यह कार्बन मोनोऑक्साइड जो है यह कैसे रिलीज होते हैं, और कार्बन मोनोऑक्साइड जो है ऑक्सीजन से 300 गुना ज़्यादा स्टेबल होता है। माने यह जो ट्रेकिया होता है इसके डैमेज कर देगा यहाँ अगर ज़्यादा देर तक रहा। जो धुआं होता है जो स्पॉयल करते हैं हम लोग, जलाते हैं किसी चीज़ को, तो कार्बन मोनोऑक्साइड रिलीज होता है। यदि आप साइलेंट डेथ देखे होंगे तो देखे होंगे कमरे में आदमी सो रहा है तो ऐसे सोता ही रहेगा, तो उसे साइलेंट डेथ हो जाता है। जो कार्बन मोनोऑक्साइड होता है स्टेबल होता है 300 टाइम्स ऑफ ऑक्सीजन से। अब देखेंगे नोट, ए हेल्दी मैन, जो एक स्वस्थ आदमी होता है वह 12 से 16 बार एक मिनट में सांस लेता है। जबकि जो बच्चा होता है छोटा सा, उसका छोटा सा फेफड़ा होता है तो वह 25 से 26 बार पर मिनट माने एक मिनट में लेता है। इसकी टीवी वैल्यू और टोटल लंग्स कैपेसिटी क्या होती है? वैसे तो इसमें I R B माने इंस्पायरेशन रिजर्व वॉल्यूम बहुत सारी चीज़ हैं, लेकिन हम दो ही चीज़ देख रहे हैं। तो टीवी माने टाइडल वॉल्यूम, माने वह कितना एक बार में लेता है, तो 500 मिलीलीटर, बस वहाँ 500 मिलीलीटर लेता है, जबकि उसकी पूरी कैपेसिटी बहुत ज़्यादा होती है। एक बार में लेने के लिए कम से कम लगभग 600 एम एल भी ले सकता है। और ये टोटल लंग्स कैपेसिटी है वहाँ एक बार में 6 लीटर तक उसके पूरे लंग्स की कैपेसिटी है। लेकिन जैसे 6 लीटर मतलब जैसे कोई डब्बा है 6 लीटर का, उसमें जितना हवा भरा रहता है उतनी कैपेसिटी, पानी नहीं है। और 500 मिलीलीटर माने जो 500 का जो पेप्सी वाला डब्बा होता है उसमें जितना एयर भरा होता है एक बार में वह उतना लेने का प्रयास कर सकता है। इसके बाद देखते हैं जो ऑक्सीजन को है वह कौन ले जाता है। तो ऑक्सीजन को सत्तानवे परसेंट रेड ब्लड सेल्स ले जाते हैं और जो तीन परसेंट है वह प्लेटलेट्स। मतलब देखिए हेमोग्लोबिन तो रेड ब्लड सेल्स के पास ले गया, इसके बाद रेड ब्लड सेल्स क्या करेगा, seven ninety seven percent oxygen को लेगा और जो प्लेटलेट्स हैं वह थ्री परसेंट ऑक्सीजन को कैरी करेगा। और जो कार्बन डाइऑक्साइड है इसे कौन रिलीज करता है, तो बाई कार्बोनेट जो है वह सत्तर परसेंट देता है और रेड ब्लड सेल्स से बीस से पच्चीस परसेंट, और जो बचे हुए आठ परसेंट है वह कौन देता है, प्लाज्मा। प्लाज्मा क्या करता है, जो बचे हुए आठ परसेंट है कार्बन डाइऑक्साइड इसको देता है। तो हम सब देखेंगे, यहाँ वीडियो समाप्त होता है। उम्मीद करते हैं आपको यह टॉपिक समझ में आया होगा। तब तक के लिए जय हिंद।